अगर सियासी लड़ाई अपने चरम पर पहुँच गई है, कोट में केंदर के इनकार के बाद, आज दिल्ली में सियम नितीश ने अपनी हनक दिखा दी दो टूक जवाब दिया कि जातिय जनगनदा होनी चाहिए और रही सही कसर भी पूरी कर दी जो बीजेपी की तरफ से दलील दी जा रही थी कि उपजातियों को लेकर नितीश कुमार ने इस्तिती को सफ़ष्ट कर दिया और संकेत दे दिया कि अगर जातिय जनगनदा पर फैसला नहीं हुआ तो राज जिमेश सरवदली अबैठक में आगे की रननेती तैकी जाएगी इस मसले पर बीजेपी का स्टेन क्लियर है तो नितीश ने भी सक्त तेवर दिखाए है अगर 4,88,000 जातियों की रिपोर्टिंग S.E.C.C.C. डाटा में हुई है तो कैसे 4,88,000 कॉलम करके किया जा सकता है जाति और उपजाति ऐसी कोई जाति है जिसको अनेक उपजातियां नहीं है कोई अपनी उपजाति ही बोल देता है तो तो अगल बगल सब जगा होता हूं कि ट्रेनिंग होगी उपजाति के साथ जाति को जोड़ेंगे जातिय जनगणना पर नितीश का करारा जवाब हलफ नामे में दिये गए तर्क को किया पानी-पानी बीजेपी का स्टेंड क्लियर नितीश के सख्त देवा गए थे नकसलवाद पर बैठक करने लेकिन दिल्ली में जवाब दिया जाती है जनगणना पर नितीश कुमार ने वोट में दिये गए केंदर के हलफ नामे को पानी-पानी कर दिया तर्क की कसोटी पर ऐसा कसा किस सवाल उठाने वालों की बोलती बंद हो गई ये कोई कहे कि जो पिछली बार सोशियो एकोनोमी कास सिंसस का रिपोर्ट ठीक नहीं है इसका अब तब जातीगा जनगणना नहीं हो सकती है ये बात उचितनी सरकार ने मना कर दिया है अब ये जो कोट का मामला है सोशियो एकोनोमी कास सिंसस से संबंदित मामला अब उसके सिलसिले में सारी बातें आई है तो इसका उससे कोई संबंद नहीं है हम तो यही आग्रह करेंगे कि इस चीज़ पर ठीक ढंक से विचार करके पुनर विचार करके जिसको जातीगत जनगणना कराए बात इतनी ही नहीं कल तक बीजेपी के जो दिगज उपजातियों का हवाला दे रहे थी आज उन्हें उन्हीं उपजातियों के तर्क पर नितीश कुमार ने ऐसा घेरा कि उनकी बोलती बंद हो अब बीजेपी की तरफ से सफाई दी जा रही है पधान मंत्री जी इसमें तई करेंगे क्योंकि इसमें सभी लोग चाहते हैं लेकिन अब परस्तिती क्या थी पिछले वार की स्तिती में चार लाक टाइस हजार उपजातियों का नाम आया है तो यह कॉलम में नहीं हो सकता है राजसरकार को इसी के लिए स्वतंद्र किया गया है कि जो भी राजसरकार हैं वो इस चींजों को करें लेकिन राश्ती अस्तर पर थोड़ा कटनाई आ रही है जिस पर देश के पधान म अंतिर जी का अस्पस्ट निरले नहीं आ जाता है तब तक हम लोगों को निराश होने के भी जरूरत नहीं है मितीश कुमार ने जातिय जनगना को लेकर सक्त संदेश दिया है लेकिन महागठवन्धन को अभी भी मितीश कुमार पर फरोसा नहीं है क्योंकि वो अभी भी बीजेपी के साथ खड़े है यदि आप सही माइने में जातिय जनगना के समर्थक हैं तो आप ये एलां किजिए कि हम एंडिये के जो दिये गए हलफ नामे हैं उसका विरोध करते हैं और इनसे डाता रिष्टा हम तोड़ते हैं उस दिन भी एक समद नहीं बोले अब तो हलफ नामा थे कि उन्होंने साबित कर दिया उनका कोई इसमें इंट्रेस्ट नहीं हो नहीं चाहते हैं अगर मुख्यमंत्री जी की नियट ठीक है तो उन्हें काईदे से अपने खर्चे से बिहार में जद्केत आधार पे जिन्गना करा लेनी चाहिए जैसा उन्होंने कहा भी था और नहीं महागठ बंधन को नितीश पर भले भरोसा ना हो लेकिन नितीश कुमार ने ये मैसेज देकर साफ कर दिया है कि अगर केंद्र उनकी मांग से इतिफाक नहीं रखती है तो राजजी में वो अलग से इस पर कोई पैसला ले सकते हैं संभव है अगर ऐसा फैसला हुआ तो बीजेपी के पेशानी पर बल पड़ जाएगा दिल्ली से नहा के साथ प्रीतम जी मीडिया पटना